भाई इन्होंने क्या नकल की है godi media की।
देखिए देखिए उधर से वो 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 फट रहा है।
समझ आ रहा है किसकी नकल कर रहे हैं?
वो देखिए वहां से वहां से देखिए कि बंद करके पीछे आ जाइए।
कर तो बिल्कुल सही रहे हैं पूरा वीडियो आपको दिखाऊंगी, लेकिन उससे पहले इनसे तो मिल लीजिए। देखिए दो दो फुटेज हैं दो लोगों के बीच में, अब आपको तय करना है किसने बेहतर छोड़ा तीर। भाई देखिए यहां ना थोड़ा सा मेरा सॉफ्ट कॉर्नर है kangana ranaut के साथ।
अरे सौरभ, इसका नाम ही भूल जाता हूँ। Kangana Ranaut, Kangana Ranaut.
इनका नाम मत भूलिए भाई, सो नहीं पाएंगी आज आप इनका नाम भूल गए। इतनी कोशिश की है इन्होंने खबरों में रहने की, कंट्रोवर्सी में रहने की, और आप इनका नाम भूल जाते हैं। अनाउंसर ही नाम भूल गए। खैर मेरा थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर है इनके साथ।
फेंको फेंको अपनी पूरी शक्ति के साथ फेंको।
भाई देखिए ऐसा है कि इनको तो आदत नहीं है ना इन सब चीज़ों की। नहीं ठीक है फिल्मों में हाँ ठीक है झांसी की रानी बनती हैं, that's okay.
जो रानी ऑफ झांसी है वो क्या मेरी चाची है?
यार लेकिन हर साल रामलीला में आकर इस तरह से रावण दहन के लिए तीर फेंकने का जो एक प्रैक्टिस है वो तो पिछले नौ साल से हमारे प्रधानमंत्री कर रहे हैं, उनको अब तक तो आ जाना चाहिए था।
आगे बढ़कर कहते हैं कि नेशन कम्स फर्स्ट, अर्थात राष्ट्र सर्वोपरि। और अब
एक क्वेश्चन आपसे पूछती हूँ, क्या लगा आपको तीर कहाँ पहुंचा होगा इनका? क्योंकि एएनआई ने उनकी फुटेज ही हटा दी उस टाइम पे, कैमरा कहीं और रावण को दिखा दिया। वरना हिम्मत है एएनआई की कि वो उस समय पे सबसे इंपॉर्टेंट मोमेंट पे जब उन्होंने इतनी बढ़िया छोड़ा हो मतलब तीर, और उस टाइम पे वो कैमरा हटा ले।
प्राइम मिनिस्टर मोदी।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है इनको?
इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास।
इस वीडियो को देखकर ये तो समझ में आ गया कि पीएम मोदी से तीर संभलता नहीं है।
वो हमारे लिए एक अवतार है, वो एक वो एक साधारण मनुष्य नहीं है।
भगवान श्री राम तीर चलावेगा रावण न मारने के लिए, तो बेटा घर ही रहे तू तो।
और उसकी वजह
<laughs> तेरी आदत है उड़ तो तीर लेने की।
और ये देखिए गई थी रावण दहन करने, कालीन दहन करके आ गई। तो अब जरा आ जाते हैं godi media पर। भैया इन जनाब को देख लीजिए, हैट्स ऑफ टू हिम, जो इन्होंने चीज़ को पकड़ा है ना, अब ये किसकी नकल करने हैं कमेंट बॉक्स में बताइए क्या लगता है आपको, क्योंकि ये जो जितने godi media वाले बड़े सारे लोग वॉर टूरिज्म करके आ गए हैं वहां से वापस, रायता फैलाए आए हैं और उसके बाद जब लगा भैया मामला बहुत ज़्यादा ख़राब होता जा रहा है, अब तो बहुत ज़्यादा उंगलियां उठ रही हैं कि भैया गज़ा में जाके रिपोर्टिंग करो, गज़ा में जाके रिपोर्टिंग करो, और गज़ा में जाकर मरने से अच्छा है कि भैया वापस आ जाओ। तो भैया लोग ये भी पूछ रहे हैं मणिपुर ही चले जाओ, अब तो मणिपुर और पास लगा होगा क्योंकि इसराइल जो होकर आ गए। ना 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 ना, अभी भी वो सब नहीं करना है, फिर स्टूडियो पहुंच गए हैं। लेकिन चलिए खैर, किसकी नकल की है इन्होंने, ज़रा थोड़ा सा आइडिया देने की कोशिश कीजिए। कमेंट बॉक्स में प्लीज बताइए कौन सा ऐसा गोदी रिपोर्टर है और गोदी चैनल है जिसकी नकल ये जनाब कर रहे हैं। सुनिए, देखिए, मनोरंजन कीजिए।
देखिए देखिए उधर से वो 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 फट रहा है, वो देखिए वहां से, वहां से देखिए स्ट्राइक हुआ है, वो देखिए, वो देखिए वहां से गिरा बम, वो देखिए मुझे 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 इजराइल की सेना ने कहा है कि बंकर के पीछे आ जाइए, मैं बंकर के पीछे आ गया हूँ। मेरा मेरा कैमरामैन भी नहीं दिखाई दे रहा, मेरा कैमरामैन भी नहीं दिखाई दे रहा, और मुझे फौज ने कहा है बंकर के पीछे चले जा। अरे भाई मतलब हो गया नहीं, सुनिए लाइन पूरी सुनिए।
तो ये अस्तर हो गया है, ये अस्तर हो गया है, ये अस्तर मीडिया का हो रहा है।
ये बताइए ये वीडियो का, ये मीडिया का स्तर है, ये मीडिया का स्तर है कि एक कैमरामैन को कह रहा है मेरे सामने कैमरामैन है, कैमरामैन नहीं है।
बिल्कुल सही बात कह रहे हैं सर जी, इसलिए इसलिए हाँ हाँ बताइए।
एक मिनट रुकिए, तो आप बोलने तो कैमरामैन नहीं है तो तुम्हारा ये वीडियो कैसे जा रहा है हिंदुस्तान और दुनिया में? ये वीडियो तुम्हारा कैसे जा रहा है? एक तरफ कह रहे हो मेरा वीडियो कैमरामैन दिख नहीं रहा है और दूसरी तरफ कह रहे हो इजराइल बम फेंक रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, तो मीडिया कहाँ से तुमको दिखा पा रहा है?
हाँ, तो गोदी से याद आया कि ब्लैक एंड वाइट दिखाने के लिए कुछ समय पहले तक तो जनाब ये बोलते नजर आ रहे थे,
इजराइल देश वर्ष 1948 में ही बना था और इससे पहले यहां फिलिस्तीन के अरब मुसलमान ही रहा करते थे, ये उन्हीं की जमीन थी। लेकिन यह भी सच है कि जब इस्लाम धर्म की उत्पत्ति भी नहीं हुई थी तब यह पूरा क्षेत्र यहूदी धर्म के लोगों का हुआ करता था और इसे किंगडम ऑफ इजराइल या किंगडम ऑफ जूडा कहते थे और यह बात 1000 ईसा पूर्व की है।
अब ऐसी कवरेज दिख रही है।
1917 में भी इस क्षेत्र की कुल आबादी में इक्यानवे परसेंट मुसलमान थे और सिर्फ 8 परसेंट यहूदी थे। यानी हमेशा से मुसलमानों का इलाका रहा है। हमेशा ही 1917 तक 90 परसेंट से ज्यादा आबादी मुसलमानों की थी। उस समय इजराइल का नक्शा ऐसा हुआ करता था जिसमें लगभग सभी इलाके फिलिस्तीन के पास थे और यहूदी धर्म के लोगों ने यहां एक तरह से शरण ली हुई थी। तो फिलिस्तीन का असल में जो पूरा असली नक्शा है वो ऐसा था और यहूदी जो थे वो यहां शरणार्थी थे। ये बात भी सही है कि जब इस क्षेत्र पर फिलिस्तीन के मुसलमानों का नियंत्रण था तब उन्होंने कभी भी यहूदी धर्म के लोगों को वहां बसने से रोका नहीं। यहूदी धर्म के लोग जब शरणार्थी के तौर पर इस क्षेत्र में अपने परिवारों के साथ आए तो फिलिस्तीन के मुसलमान उनका स्वागत करते थे और उस समय तक फिलिस्तीन के मुसलमानों और यहूदी धर्म के लोगों के बीच कड़वा।
इसलिए लोग अब सवाल पूछ रहे हैं भैया हुआ क्या इनको, ठीक तो है, तबीयत ठीक है इनकी? हाँ, और जैसा कि पहले मैंने आपको वादा किया था कि मैं आगे आपको बताऊंगी कि ये किसकी नकल कर रहे हैं।
कहीं पे रॉकेट पड़ सकता है इस वक्त आप सकते कि सभी लेटे हुए दीवारों।
देख लीजिए, पहचाना किसकी नकल कर रहे हैं। वैसे ऑप्शंस बहुत सारे हैं, मैं भी थोड़ा सा कंफ्यूज थी कि किसकी नकल कर रहे हैं, पर आप खुद ही देख लीजिए परफॉर्मेंस वाइज किससे सबसे ज़्यादा सिमिलैरिटी मिलती है।
आवाज सुनाई दे रही है आपको? वो।
पूरा godi media अपनी फजीहत करा चुका है। समझ में ये नहीं आ रहा है कि युद्ध चल रहा है इजराइल और फिलिस्तीन के बीच, आप एक न्यूट्रल पोजीशन लेकर दोनों तरफ में जो मासूमों की मौत हो रही है उसको रिपोर्ट कर सकते हैं, पर क्या जरूरत पड़ी है कि अपनी फेक फैक्ट्री जो यहां पर लागू करते हैं वो वहां पर भी लागू करना शुरू कर दे। मतलब ये भारत के आईटी सेल्स, भारत के ट्रोल्स, भारत के अंधभक्त आखिर क्यों फेक न्यूज फैलाने पर तुले हुए हैं इजराइल फिलिस्तीन को लेकर? सोचिए जरा, ऐसा क्या इनको पड़ा है कि वहां की भी फेक न्यूज ये आपको दिखाना चाहते हैं? क्योंकि आपको ये पता है कि धर्म के नाम पर डिमोनाइज करना, डीह्यूमनाइज करना इनका हमेशा का पैंतरा है, और ख़ास तौर पर तब जब चुनाव आने वाले हों।
मतलब आपने देखा कि कैसे मतलब इजराइल और हमास के बीच छिड़े युद्ध का अब धीरे धीरे विस्तार हो रहा है। कभी कभी जहन में सवाल आता है ना कि दुनिया में जिस तरह की अस्थिरता है, जिस तरह का हाहाकार मचा हुआ है, जिस तरह का आतंकवाद फैला हुआ है, दुनिया में जिस तरह का माहौल है, भारत कैसे बचा हुआ इन चीजों से और भारत में कैसे स्थिरता या मोदी का होना हमारे लिए या भारत के लिए कम से कम आज बहुत जरूरी है, सबसे ज्यादा जरूरत है। मतलब आप सोचिए, अभी दुनिया अभी रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध के प्रभावों से अभी उभरी भी नहीं है कि एक और बड़े युद्ध की आहट ने सबको परेशान कर दिया है।
और ऐसा करने से अगर यहाँ के अंधभक्त और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के सभी फ्रंट बेंचर्स इनकी बात को आराम से मानने के लिए तैयार भी बैठे हों। और वैसे भी आप जानते ही हैं हमारे देश में आए दिन कभी स्टेट इलेक्शंस होते ही रहते हैं, अब तो जनरल इलेक्शंस भी होने वाले हैं। समझ आया कुछ? अपने दिमाग की बत्ती खोलिए और किसी को भी खुद को झूठ के सहारे पर बरगलाने मत दीजिए। जय हिंद, सत्यमेव जयते।